गुड मॉर्निंग कक्षा पंचम, अपनी हिंदी व्याकरण निकालिए। कल आपका हिंदी व्याकरण में आपका अध्याय दो हुआ था, वर्ण विचार। कल हमने वर्ण विचार पढ़े थे, ये देखिए वर्ण विचार पढ़े थे। हमने पढ़ा था कि हिंदी भाषा में प्रयुक्त होने वाली छोटी से छोटी ध्वनि को वर्ण या अक्षर कहते हैं। वर्णमाला वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। हिंदी में कुल बावन वर्णमाला वर्ण है। कितने हैं? Fifty two. हमने वर्णों के भेद पढ़े थे, स्वर और व्यंजन। स्वर पढ़े थे, ठीक है। वर्ण की संख्या ग्यारह होती है, ये हमने देखे थे। स्वर के भेद, कल हमने स्वर के भेद किए थे, तीन भेद, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, प्लुत स्वर। इसमें है अयोग्यवाह पढ़ा था हमने, अनुस्वार पढ़ा था और अनुशासिक पढ़ा था। आज हम करेंगे स्वरों का प्रयोग। क्या करेंगे? स्वरों का प्रयोग। स्वरों का प्रयोग दो रूप से किया जाता है, मूल रूप में स्वर का प्रयोग और मात्रा के रूप में स्वर प्रयोग। दो मा दो प्रकार से किया जाता है, एक मूल रूप में, एक प्रयोग के रूप, मात्रा के रूप में। पहला वाला देखिए आप, मूल रूप में स्वर का प्रयोग। स्वरों का मूल रूप में भी प्रयोग होता है, जैसे अमरूद, आकाश, इमली, इनाम, उजाला, उदबिलाव, ऋषि, एक, ऐरावत, ओढ़नी, औरत आदि। ठीक है, ये किसके होता है? इसका मूल रूप में प्रयोग। अब इसके मात्रा के रूप में प्रयोग कैसे होता है? स्वरों को व्यंजनों के साथ मिलाकर, स्वरों को व्यंजनों के साथ मिलाकर लिखने के लिए प्रत्येक स्वर को एक चिन्ह निर्धारित किया जाता है। इन चिन्हों को क्या कहते हैं? मात्रा कहते हैं। क्या कहते हैं इनको? मात्रा कहते हैं। अब आगे देखिए, आप पेज पलटिए, हम आगे देखेंगे। ये रहा, ये मात्राएं इस प्रकार हैं। ये देखो, और आई पूरा आपके लिए लिख रखा है, स्वर लिख रखे हैं। ये आपके मात्राएं लिख रखी हैं, ये स्वर हैं, ये मात्रा है, व्यंजन के साथ मात्रा और शब्द क्या बनते हैं। अब देखिए, इसको हम थोड़ा बड़ा करेंगे, मात्राएं कैसे बोलेंगे। देखो, ये क्या अ, अ में पता है आपको कोई मात्रा नहीं होती है। व्यंजन के साथ क, अ के पीछे ये जो किसी कोई भी अक्षर होता है, अब समझ लीजिए क, एक एक ही का दे रखा है आपको क, उसी में सारी मात्राएं दे रखी हैं। कमल और कलम, यानी कि इन दोनों में कोई मात्रा नहीं है। आ, आ की मात्रा आपको पता है कैसी होती है, का, यानी कि क के बाद का दे रखा है। ये बारह खड़ी के रूप में ले लीजिए आप इसे। आ की मात्रा काम और कान। ई, ई की मात्रा की, किरण, किला। ई की मात्रा, बड़े ई की मात्रा देखिए, की, कीमत, कील। उ, कु कु कुसुम कुसुम, कुल कुल। बड़ी ऊ की मात्रा ऐसे लगती है। कू, कूत, कूच। री री की मात्रा कृ कृ, कृपा, कृत्य। ए की मात्रा के, केला, केश। आई आई की मात्रा कई, कैसा, कैद। ओ की मात्रा को, कोट, कोयल। औ की मात्रा कौ, कौवा, कौन। ये आपने क्या देखा है? पहले मात्रा के रूप में देखिए, इसने आपको सिर्फ़ कौ शब्द दे रखा है, कौ वर्ण दे रखा है, उसी से हमको सारे बता रखा है कि किसमें मात्रा करके कैसा प्रयोग होगा, ये हमको बताया है। अब आगे देखिए, विशेष, इसमें विशेष क्या आ रहा है? अ की कोई मात्रा नहीं होती है, किंतु सभी व्यंजन अ की सहायता से ही बोले और लिखे जाते हैं। देखो, अ में कोई मात्रा नहीं होती है, लेकिन सारे व्यंजन क्या होते हैं, अ की सहायता से ही बोले और लिखे जाते हैं। जैसे क सहित व्यंजन, अ सहित व्यंजन इस प्रकार लिखे जाते हैं। क ये सारा दे रखा है आपको, क, ख, त, थ, द, म, व पूरा आदि दे रखा है। अब है ख, अरहित व्यंजन के नीचे हलंत लगाया जाता है। ये जो ऐसा देख रहे हो आप, देखोगे अभी आगे देखोगे, इसे बोलते हैं हलंत। क्या बोलते हैं? हलंत लगाया जैसे है, जिस ये क, ख ख ये ये बनते हैं, ठीक है। ऐसे ये जो ये दिखा रखे हैं ये आपको, इनको हम कहते हैं हलंत। अब आगे देखिए व्यंजन। व्यंजन क्या होता है? कॉन्सोनेंट। व्यंजन स्वरों की मदद से बोले जाते हैं। जो वर्ण स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें व्यंजन कहते हैं। अब व्यंजन के भी भेद दे रखे हैं। व्यंजन के क्या दे रखे हैं? भेद दे रखे हैं। व्यंजन के तीन भेद होते हैं, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। अब इन व्यंजनों के बारे में हम कल पढ़ेंगे कि व्यंजन कैसे होते हैं, किस प्रकार से इनको बोला जाता है। आप जितनी वीडियो में दिए गए हैं इनको देखिए, और ये मात्रा जो दे रखा है इसको आप मात्रा का चार्ट बना के ऐसे ही अपनी कॉपी में लिखेंगे। इसमें आप कौर दूसरा भी ले सकते हैं, ख का भी ले सकते हैं, गौ का भी ले सकते हैं। ऐसा करके आप हर मात्रा को देखेंगे।